हे दोस्तों नमस्कार, हमारे अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों RPSC ने एक बहुत ही बड़ा नोटिफिकेशन दिया है, उसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। ये 26 जुलाई को आया था। तो इसमें जो एई की जो वैकेंसी थी ना, आपको मालूम होगा लगभग साढ़े नौ सौ के आसपास जो वैकेंसी निकली थी, जिसमें सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग, इन सब की जो है दोस्तों क्या था, वैकेंसी थी। उसका प्री का रिजल्ट कुछ ही दिन पहले आया है और ये जो एग्ज़ाम था दोस्तों अगस्त में होना था, लेकिन ये बाद में पोस्टपोन कर दिया गया और अक्टूबर में कर दिया गया, क्योंकि स्टूडेंट की मांग थी कि इसके लिए पर्याप्त समय अभी नहीं दिया गया है, तो पर्याप्त समय दिया जाए, कम से कम पैंतालीस दिन तो दिए जाएँ। तो फिर दोस्तों इसकी जो डेट है वो अक्टूबर में रखी गई थी। तो दोस्तों अब इसका पूरा TIME TABLE आ गया है कि किस डेट को आपका कौन सा एग्ज़ाम है, वही मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों यदि बात करें हम एग्ज़ाम, तो एग्ज़ाम 9 अक्टूबर से 11 अक्टूबर के बीच में होना है, ठीक है। तो एग्ज़ाम कब होना है दोस्तों, 9 अक्टूबर से 11 अक्टूबर के बीच में होना है। और इसका जो आयोजन है दोस्तों अजमेर जिला मुख्यालय पर किया जाएगा, ठीक है। तो अजमेर में ही इसका मेंस का एग्ज़ाम होगा, मैं आपको बता दूँ, ठीक है। दोस्तों देखिए जो नौ नौ अक्टूबर को जो एग्ज़ाम हो रहे हैं दोस्तों, दो पेपर हो रहे हैं, हिंदी का हो रहा है एक नौ बजे से नौ से बारह, एक दोस्तों social aspect of aspects of engineering, ठीक है। ये दो पेपर दोस्तों कब हो रहे हैं आपके, नौ नौ अक्टूबर को हो रहे हैं। इसके बाद में दस अक्टूबर को friends civil engineering first, civil engineering second, ये नौ से बारह और दूसरा दो से पाँच। वहीं दोस्तों इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग फर्स्ट और सेकंड ये भी नौ से बारह, दो से पाँच, यानी कि इलेक्ट्रिकल सिविल का जो एग्जाम है फ्रेंड्स वो दस अक्टूबर को ख़त्म हो जाएंगे इनका, यदि बोले हम तो, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों जो ग्यारह अक्टूबर को जो एग्ज़ाम है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग फर्स्ट का जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम है आपका दो से पाँच तक, ठीक है। वहीं दोस्तों मैकेनिकल इंजीनियरिंग का जो एग्ज़ाम है नौ से बारह के बीच में है फर्स्ट वाला, और जो दूसरा एग्ज़ाम है वो दो से पाँच के बीच में है होगा। तो दोस्तों कहने का मतलब ये है RPSC ने AE का जो TIME TABLE है वो जारी कर दिया है, आप देख लें। आपके एग्ज़ाम जो है दस अक्टूबर से, सॉरी नौ अक्टूबर से स्टार्ट है, नौ को है, दस को है, और कुछ जो सिविल और इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट हैं उनका एग्जाम दस अक्टूबर को ख़त्म हो जाएंगे। वहीं दोस्तों यदि मैकेनिकल और एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग वाले यदि आप स्टूडेंट हैं तो आपके एग्जाम ग्यारह तारीख को ख़त्म होंगे। आपके लिए जो है दस अक्टूबर को गैप मिलेगा एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर और मैकेनिकल इंजीनियरिंग वाले स्टूडेंट को। और आपके एग्जाम दो शिफ्ट में हो रहे हैं, एक नौ बजे से बारह बजे के बीच और एक दोस्तों दो से पाँच के बीच में एग्जाम हो रहा है। तो ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि और भी यदि आप चाहते हो कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।